Hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. आज के वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूं कि अगर आप 2024 2024 में Cataract या मोतियाबिंद का आंखों का ऑपरेशन प्लान कर रहे हैं तो हम सबको ये पता है कि मोतियाबिंद के ऑपरेशन में आंख के अंदर एक लेंस को डाला जाता है और सबसे ज्यादा कंफ्यूजन पेशेंट के माइंड में यही रहता है कि कौन सा वाला लेंस आंख में डलवाया जाए, क्योंकि लेंस के अलग-अलग तरह के डिजाइन्स, क्वालिटीज और ब्रांड्स अवेलेबल हैं और अल्टीमेटली इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं कि पेशेंट कंफ्यूज हो जाते हैं और एंड में सिर्फ एक क्वेश्चन पूछ पाते हैं कि डॉक्टर साहब आप ही बता दो कि हमारे लिए कौन सा लेंस सूट करेगा। वेल, अच्छी बात है, आपको अपने डॉक्टर की सजेशन माननी चाहिए क्योंकि आपका डॉक्टर आपसे डिस्कस करके कि आपका लाइफस्टाइल कैसा है, क्या आपको रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से आपको लेंस सजेस्ट करेगा। लेकिन थोड़ा बहुत पेशेंट को आइडिया होना चाहिए कि 2024 में कौन से कौन से lenses अवेलेबल हैं और कौन से कौन से नए तरह के lenses अब इंट्रोड्यूस हो गए हैं। तो आज की जो मैं वीडियो बना रहा हूं वो मैं आपको समझाना चाहता हूं कि 2024 में लेटेस्ट या सबसे एडवांस lenses कौन से अवेलेबल हैं और इन lenses में मोटा-मोटा फर्क क्या रहता है और कैसे चुने कि आपके लिए कौन सा लेंस सबसे बढ़िया होगा। तो देखिए 2024 में या 2023 के एंड में एल्कॉन ने एक नए रेंज को लॉन्च करा है जिसमें 6 तरह के lenses उन्होंने इंट्रोड्यूस करे हैं और ये जो 6 तरह के नए lenses इंट्रोड्यूस करे हैं इनको नाम दिया है Clareon Range. क्या नया है इन lenses में कि ये lenses जो हैं ये एक नए मटेरियल के बने हैं और ये जो मटेरियल है इसमें एक्स्ट्रा क्लैरिटी और एक्स्ट्रा शार्पनेस आती है, तो हम अपने पेशेंट्स को और अच्छी क्वालिटी दे पाते हैं with the latest generation lenses जो एल्कॉन ने अभी-अभी मार्केट में लॉन्च करे हैं। तो आज मैं आपको सारा समझाने वाला हूं कि ये जो 6 तरह के नए lenses लॉन्च हुए हैं इन सब में क्या फर्क है और कैसे आप चूज कर सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह के साथ कि आपको कौन सा लेंस सबसे ज्यादा सूट करेगा। इससे पहले थोड़ा सा मैं आपको एक चार्ट समझाना चाहता हूं और फिर इन lenses के सारे डिफरेंसेस आपको एक-एक करके समझाऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये समझाना चाह रहा था कि आज की डेट में जब आप मोतियाबिंद का ऑपरेशन या Cataract का ऑपरेशन करवाते हैं तो जो लेटेस्ट ऑपरेशंस हैं, ये सारे ऑपरेशन बिना किसी टांके के, नो स्टिच, बिना किसी दर्द के, नो पेन, बिना किसी इंजेक्शन के, नो इंजेक्शन, पूरा ऑपरेशन सिर्फ आँख में ड्रॉप डाल के पाँच से दस मिनट में कर दिया जाता है। ऑपरेशन करने की भी तीन तरह की टेक्निक्स हैं। कुछ पुरानी वाली टेक्निक्स है जैसे फेको, एम आई सी एस, जेप्टो। बहुत ज़्यादा लोग अब इन टेक्निक्स को नहीं अडॉप्ट करते। आजकल मेजॉरिटी पेशेंट्स जो हैं वो bladeless femto laser with artificial intelligence, इस वाली टेक्नोलॉजी को चूज करते हैं अपना मोतियाबिंद का ऑपरेशन करवाने के लिए, क्योंकि इस टेक्नोलॉजी के कुछ डेफिनेटिव एडवांटेजेस हैं जिनको मैं पुरानी वीडियोस में ऑलरेडी डिटेल में कवर कर चुका हूं। तो अब ये जो छह तरह के नए lenses आए हैं एल्कॉन के, जो Clareon Range एल्कॉन ने लॉन्च करी है अभी-अभी, इनमें क्या डिफरेंस है और इनमें क्या क्वालिटी है और कैसी नजर आती है, ये मैं थोड़ा समझाना चाहता हूं। देखिए, एक इंसान को तीन डिस्टेंसेस पर देखना होता है। सबसे पहले उस इंसान को दूर का काम करना है, जैसे गाड़ी चलाना, पिक्चर देखना, टीवी देखना, घूमना फिरना, जॉग पे जाना, वॉक पे जाना, स्पोर्ट्स खेलना, एडवेंचर करना, ये सारे काम दूर के काम हैं। फिर एक इंसान को बीच का काम करना होता है, मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप वाले काम। और फिर एक इंसान को पास का काम करना होता है, जैसे रीडिंग का या राइटिंग का काम। तो जो सबसे पहले ये कैटेगरीज बनी है, ये बेसिकली तीन तरह के lenses इंट्रोड्यूस करे गए हैं। तो जो पहली कैटेगरी है वो है मोनोफोकल कैटेगरी। मोनोफोकल कैटेगरी का जो लेंस है उसका नाम है Clareon Monofocal Lens, जो एल्कॉन ने अभी लॉन्च करा है। अगेन क्लैरियन के बारे में मैं आपको बता रहा हूं कि ये एक नए मटेरियल का लेंस है जो एक्स्ट्रा क्लियर है, जिससे विजन की क्लैरिटी, शार्पनेस और क्वालिटी और ज्यादा अच्छी आती है। तो अगर मैं Clareon Monofocal Lens पेशेंट की आँख में डालूँगा तो उस पेशेंट को दूर का तो सारा कुछ बिल्कुल परफेक्ट दिखेगा, घूमना फिरना, गाड़ी चलाना, पिक्चर देखना, टीवी देखना, दूर के काम करना, अपने जॉग पे जाना, वॉक करना, जो भी दूर के काम है वो सारा कुछ बिल्कुल परफेक्टली होगा बिना चश्मे के। लेकिन जब भी उस पेशेंट को मोबाइल, कंप्यूटर या लैपटॉप पे काम करना है या पढ़ने लिखने का काम करना है, intermediate काम या नियर काम, तब उस पेशेंट को चश्मा पहनना पड़ेगा। तो मोनोफोकल कैटेगरी दूर का हंड्रेड परसेंट दिखाएगी और बीच और नजदीक के लिए हमें चश्मा पहनना पड़ेगा।
अब जो दूसरा लेंस आया है वो है Clareon विविटी लेंस। तो विविटी लेंस पहले भी आता था और अब उसी लेंस को और अपग्रेड कर दिया है और Clareon Range में लॉन्च करा गया है। तो विविटी लेंस जो है ये EDOF कैटेगरी का लेंस है। अगर मैं EDOF कैटेगरी का लेंस पेशेंट की आंख में डालूंगा तो पेशेंट को दूर के साथ-साथ बीच का भी दिखेगा। तो विविटी लेंस के साथ पेशेंट दूर के काम कर सकता है बिना चश्मे के, और बीच का काम, मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप का काम बिना चश्मे के कर सकते हैं। लेकिन जब भी उस पेशेंट को नजदीक का काम करना है, पढ़ने लिखने का काम करना है, तो चश्मा पहनना पड़ेगा। तो विविटी डिस्टेंस क्लियर देगा बिना चश्मे के, intermediate क्लियर देगा बिना चश्मे के, रीडिंग के लिए चश्मा पहनना पड़ेगा। विविटी लेंस जो है आज की डेट में सबसे ज्यादा पॉपुलर लेंस है और मैक्सिमम लोग EDOF कैटेगरी का लेंस या विविटी लेंस को चूज करते हैं। अब जो थर्ड कैटेगरी है वो है ट्राईफोकल की कैटेगरी। ट्राईफोकल नाम ही बता रहा है, तीन फोकसेस हैं। तो जब मैं पेशेंट की आंख में ट्राईफोकल डालूंगा और जो नया लेंस आया है एल्कॉन की साइड से वो है Clareon pan optics. So pan optics तो पहले भी अवेलेबल था, अब उसी लेंस को और अपग्रेड करके Clareon Range में लॉन्च करा गया है। तो मैं पैन ऑप्टिक्स Clareon डालूंगा तो पेशेंट को दूर का भी सारा साफ दिखेगा बिना चश्मे के, बीच का भी सारा साफ दिखेगा बिना चश्मे के, और पास का भी सारा साफ दिखेगा बिना चश्मे के। तो सुनने में तो ये लेंस सबसे बढ़िया लगता है कि दूर का भी साफ हो गया, बीच का भी साफ हो गया, पास का भी साफ हो गया, चश्मा पहनने की जरूरत ही नहीं है, हंड्रेड परसेंट काम बिना चश्मे के होगा। लेकिन जब भी हम ट्राईफोकल लेंस डालते हैं तो ट्राईफोकल लेंस में दो मेजर साइड इफेक्ट्स हैं। पहला साइड इफेक्ट है कि हेलोज एंड ग्लेयर्स दिखते हैं रात के टाइम पे। तो रात के टाइम पे जब आप बाहर निकलेंगे, सड़क पे निकलेंगे, आउटडोर निकलेंगे, तो जो भी पॉइंट लाइट सोर्स होगा उसके अराउंड आपको हल्का सा एक लाइट का छल्ला सा दिखता है, या लाइट हो सकता है थोड़ा फैला सा दिखे। तो इस प्रॉब्लम को कहते हैं ग्लेयर्स एंड हेलोज। तो ये प्रॉब्लम ट्राईफोकल लेंस में बनती है। इसीलिए ट्राईफोकल लेंस सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हार्डली वन परसेंट लोगों को हम लोग ये वाला लेंस रिकमेंड करते हैं। और मैं आपको कितनी सारी ऐसी वीडियोस दिखा चुका हूं जहां पे पेशेंट ने कहीं और ट्राईफोकल लेंस डलवा लिया और वो हेलो ग्लेयर से इतना परेशान हो गया कि उसने वापस आके चेंज करा के EDOF लेंस डलवाया।
सो ट्राईफोकल लेंस बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं है क्योंकि रात के टाइम पे प्रॉब्लम्स आती हैं, हेलो ग्लेयर की प्रॉब्लम आती है और लॉस ऑफ कंट्रास्ट की भी प्रॉब्लम आती है कि आपको चीज़ें जो हैं वो इतनी ब्राइट नहीं दिखती, थोड़ा सा कम ब्राइट दिखती है, कंट्रास्ट कम हो जाता है। क्यों कम हो जाता है? क्योंकि ट्राईफोकल लेंस में जो लाइट आंख में आ रही है उसको तीन हिस्सों पर डिवाइड करा जा रहा है, तो थोड़ी सी ब्राइटनेस आपकी या कंट्रास्ट जो है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है। तो अब आप मेरे से पूछेंगे डॉक्टर साहब आपने दिखाए तो हमें छह lenses, लेकिन बताया आपने तीन lenses के बारे में, तीन कैटेगरीज के बारे में, तो बाकी तीन lenses क्या है? जो बाकी तीन lenses हैं वो toric lenses हैं। अब ये टॉरिक का मतलब क्या होता है? देखिए, एक इंसान की आंख में स्फेरिकल नंबर भी हो सकता है चश्मे का और सिलेंडर नंबर भी हो सकता है चश्मे का। तो अगर उस इंसान का जो सिलेंड्रिकल नंबर है आंख में वो 0.75 या उससे ऊपर है तो toric lens डाला जाएगा। तो किसी के इंसान की आंख में चश्मे का नंबर 0.75 से कम है तो नॉर्मल वाले lenses डालेंगे जो मैंने आपको अभी बताए। लेकिन अगर सिलेंडर पावर 0.75 या उससे ऊपर है तो टॉरिक डलेगा। अब टॉरिक में भी तीनों कैटेगरीज हैं। मोनोफोकल में भी टॉरिक कैटेगरी अवेलेबल है जिसको कहते हैं क्लैरियन टॉरिक। EDOF में भी टॉरिक अवेलेबल है जिसको कहते हैं क्लैरियन विविटी टॉरिक। और मल्टीफोकल में भी अवेलेबल है जिसको कहते हैं क्लैरियन पैनऑप्टिक्स टॉरिक। तो अब टोटल छह तरह के lenses हो गए जो मैंने आपको दिखाए हैं, छह तरह के lenses. सिलेंडर पावर है उसमें तीन तरह के lenses हैं और सिलेंडर पावर नहीं है तो उसमें तीन तरह के lenses हैं। और जब वो पेशेंट यहाँ पे आता है और हम थरली चेक करते हैं और पेशेंट की लाइफस्टाइल का डिस्कस करके फिर हम प्लान करते हैं कि कौन सा लेंस डालना है। लेकिन अगेन मेजॉरिटी लोग जो है वो EDOF lens को चूज करते हैं। क्यों? क्योंकि इसके दो एडवांटेजेस आपको बढ़िया मिल गए। दूर का तो दिख ही रहा है, साथ में मोबाइल कंप्यूटर भी दिख रहा है, तो ज्यादा काम इंसान का मोबाइल कंप्यूटर का होता है। थोड़ा बहुत नियर के लिए चश्मा पहनना पड़ रहा है, बट कोई बात नहीं, थोड़ा सा नियर का चश्मा पहन लिया वो ज़्यादा एडवांटेजेस है कि मैंने आंख में ट्राईफोकल डाल दिया और आपको पूरी ज़िंदगी के लिए रात को छल्ले छल्ले दिखते रहेंगे और उससे पेशेंट परेशान हो जाता है। तो इसीलिए मेजॉरिटी लोग ये वाला EDOF कैटेगरी का लेंस चूज करते हैं। अच्छा, कुछ लोग मेरे से कभी-कभार क्वेश्चन पूछते हैं कि डॉक्टर साहब ये मोतियाबिंद के ऑपरेशन में आंख में लेंस डाला क्यों जाता है, क्या बिना लेंस डलाए हम ऑपरेशन नहीं कर सकते? तो देखिए, उसके लिए दो मिनट समझते हैं मोतियाबिंद होता क्या है। देखिए, हमारी आंख में तीन इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स हैं। सबसे पहला आंख का आगे वाला हिस्सा, जिसको हम लोग काली पुतली, आंख का शीशा या कॉर्निया कहते हैं।
फिर आंख के अंदर आता है एक लेंस और फिर आंख में आता है पर्दा। लाइट जो है वो सामने से आती है, पुतली और लेंस से होते हुए पर्दे पर आती है और यहाँ से एक नस निकलती है जिसको ऑप्टिक नर्व कहते हैं, जो हमारे दिमाग से कनेक्ट होती है और हम देख पाते हैं। तो मोतियाबिंद में हो क्या रहा है? Cataract या सफेद मोतियाबिंद में जो हमारे आंख के अंदर का लेंस है ये बढ़ती उम्र के साथ सफेद हो जाता है। जैसे बढ़ती उम्र के साथ बाल सफेद हो जाते हैं, ऐसे ही बढ़ती उम्र के साथ जो हमारे आंख के अंदर का लेंस है ये चेंज हो जाता है और सफेद हो जाता है। तो ये जो क्लियर लेंस जो ऊपर वाले ने शीशे की तरह साफ बनाया जब हमारी उम्र कम है, ये जो बढ़ती उम्र के साथ सफेद पड़ गया, इसको हम लोग कहते हैं मोतियाबिंद या Cataract. तो अब ये लेंस सफेद हो गया तो आंख में जो लाइट आ रही है वो थोड़ा सा रुक गई और पर्दे तक पहुंच नहीं पा रही, इसलिए हमें धुंधला दिखता है। तो इस ऑपरेशन में इस लेंस को हम निकाल देते हैं। तो जब इस लेंस को निकाला तो इसकी जगह पर कुछ डालना भी तो है, वरना आंख में फोकस वापस कैसे आएगा। इसीलिए मोतियाबिंद के ऑपरेशन में जब इस सफेद लेंस को निकाला जाता है तो इसकी जगह पर एक नया लेंस डाला जाता है। आज तक इंसान ऐसा लेंस नहीं बना पाया जैसा ऊपर वाले ने बनाया है। तो इंसान ने अलग-अलग डिजाइन्स बनाया है। प्लस कुछ लोग मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं कि डॉक्टर साहब हमने ये सुना है कि कुछ ये दवाई डाल लो, ऐसी कोई जड़ी बूटी खा लो, कोई एक्सरसाइज कर लो, योगा कर लो, आयुर्वेदा कर लो, होम्योपैथी कर लो, इस तरह की कुछ कर लो, आंख में सलाइवा लगा लो, थूक लगा लो, हरी घास पे चल लो, इससे मोतियाबिंद ठीक हो जाता है। देखिए आज तक मोतियाबिंद का 2024 में हम लोग बैठे हैं, आज की डेट में भी मोतियाबिंद का सिर्फ एक और एक ही इलाज है कि ऑपरेशन से सफेद लेंस को निकाला और इसकी जगह पर नया लेंस डाल दिया। बाकी और कोई भी ऐसा क्लेम करता है कि बिना ऑपरेशन के मोतियाबिंद ठीक हो सकता है तो आप समझ लीजिए ये एक स्कैम है, क्योंकि आज तक ना कोई ऐसी स्टडी और ना कोई ऐसी रिसर्च सामने आई है कि किसी भी दवाई से, जड़ी बूटी, आयुर्वेदा, होम्योपैथी से मोतियाबिंद को ठीक कर सकते हैं। कुछ इस तरह की समझने वाली बात है कि क्या हम बढ़ती उम्र को दवाई से रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते। तो मोतियाबिंद भी तो बढ़ती उम्र के साथ आंख में जो चेंज है उसको मोतियाबिंद कहते हैं।
तो जब हम उम्र को बढ़ने से नहीं रोक सकते तो हम मोतियाबिंद को आने से भी नहीं रोक सकते, और अगर आ गया तो किसी दवाई या जड़ी बूटी से इसको नहीं काट सकते। इलाज मोतियाबिंद का आज की डेट में तो फिलहाल ऑपरेशन ही है, हो सकता है आगे जाके कोई और नई चीज आ जाए, लेकिन आज की डेट में 2024 में मोतियाबिंद का इलाज सिर्फ एक और एक ही है, जो है ऑपरेशन। तो ये जो मैंने आपके लिए वीडियो बनाया आज का, इस वीडियो में मैं आपको समझाना चाह रहा था कि 2024 में लेटेस्ट लेंसेज की जो रेंज है या IOLs की रेंज है, उनमें क्या नया आया है और कैसे कैसे इनमें डिफरेंसेस होते हैं, और कैसे आप अपने डॉक्टर से थोड़ा अगर आप नॉलेज लेके जाएंगे तो अपने डॉक्टर से डिस्कस कर सकते हैं कि आपको कौन सा वाला लेंस सबसे ज़्यादा सूट करेगा। तब तक के लिए आपके मन में और कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट्स हो, मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you very much for watching this video and I will be back soon.